जाखन की आदिवासी लड़की पानी भाद खाकर अंडर 17 फुटबॉल टीम की कप्तान बन गई है हम आपको दिखाएंगे कि इस पानी भाद की तासीर क्या है आखिरकार लोग इसे क्यों पसंद करते हैं इतना मजबूरी कहें या फिर शौक लोग बहुत ही चाव से पानी भाद को खाते हैं तो हमारे साथ हमारी सहयोगी हैं वो आपको बताएंगी कि आखिरकार इस पानी भाद को बनाते कैसे हैं और इसका टेस्ट कैसा लगता है बिल्कुल आर्थी पानी भाद मिंस की मुझे तो इसको देखके मुझे से कंट्रोल लेगा पानी भाद जी लल चाए पानी भाद बिना रहा न जाए तो मैं आपको दिखा दी हूँ कि कैसे खाते हैं मैं तो हूँ बिहार की और रह गई यहां जारकन में पली बड़ी सब और पानी भाद मतलब अब भी हमको मुझे अगर मन करता है कुछ लाजवाब खाने का जिसका स्वाद बे मिसाल हो तो बिल्कुल पानी भाद खाने का इस कितने भी गुपचुप खा लेजे लेकिन अगर अगर अब इसको खाएं ने तो फिर अब दूसरी चीज़ खाने से अब ही पहले सोचेंगे अगर यह अवेलिबल है तो क्यों न मैं यही खा लो तो अभी इसको देखिए मेरे मूं में भी पानी आ रहा है मैं कंच्रोल कर रही हूं क्योंकि भी बन रहा है इसके बाद भी अब लोग तो देखिए मैंने तो यह चावल या नमक डाला अपने ए नमक अब मैं ह depriतो हैं तो यह बहुत अद्यू कि दा्नित्य और ऑफ्त अचार यह मुं में पानी रगाए अर्दियांस आपने इमली की वागी तो यह देखे के अओ और अगा बहुत आप तीखे के सौकीन है तो हरीमिज भी डाल लेजे अब इसका स्वाद लेके देखेगा इसके साथ का सब्जी खा सकते हैं आपके इक्छा लेकिन मुझे नहीं लगता कि इसलिए सब्जी की जरुवत होगी कि पानी भाद तो पानी भाद है इसका मेन इंग् इंग्रेंट है और भई हम लोग तो हाथ से खाने वाले आदमी है चम्मच वह स्वाद नहीं देता जो हम लोगों की हाथ से मैश करिए पूरे अच्छे तरीके से और फिर अवोल लाज देखे इसके रंग क्या बदल रहा है अब मैं बोलू पहले में जो लग रहा कि नहीं नहीं पहले आपको खाईए और ये पहला निवाला आप डालिए अभी नहीं मेरे मुह में पानी अलिन पहले आप किसका टेस्ट बताए उसके बाद फिर हम भी चखेंगे और ये पहला निवाला गया मूह में और इसके बाद टेस्ट के अलाजबाब की मुझे अपने बश् अगल से मूली निकाल के ले आया सलाद गजब लाजवाब कि इसमें आप मूली को मिस कर रही हैं नहीं मतलब आपके आंगन में अगर कोई हरी सब्जियां हो जिसमें बिनाकात का और वो मिल जाए तो फिर कंट्रोल करना मुश्किल है यह देखी हमारी सहयोगी को भी मतलब पानी भाथ जील अलचा रही है अब हर कोई चाहेगा कि हम पानी भाथ खाए रहा ना जाया तो चलो ट्राइ कर लिया जाए ऐसे तो मैं तो प्योर जार खंडी हूँ मुझे पता बच्पन से ही मैं पानी भाथ की शौकिन रही हूँ क्योंकि यहीं पर बढ़ी तो पता है कि इसके फाइदे भी है कि ус के फाइदे भी हो और कि गर्मी में अगर इसे को आपका थानदा रखता है और अभी तो गर्मी है ही ना भी रहती है दिना अंतर्द में तो आपका भी लल चाहरा हो। कि बता पाते कि कैसा लग रहा है। आपना देशी श्वाद। आपका भी मन कर रहा है। मन तो मेरा भी कर रहा है। क्योंकि आपकी नजर लगातार हम लोगों पर नहीं हमारे चाहरा है। कि कब आपकी खाएंगे। आप पानीबाद खाके देखिए और फिर हमारे कमेंड सेक्शन में बताइए कि आके कैसा लगा ये पानीबाद प्याज लाल मिर्ची और अचार का कॉंबिनेशन। तो देखिए पानीबाद तो हम खाएं रहे थे और देसे आप सभी को भी दिखा रहे थी कि पानीबाद का तासीर कैसा है टेस्ट कैसा है लेकिन जब हम लोग खा रहे थे तो हमारे ओफिस के और भी कलिक हैं जिनसे रहा नहीं गयार वो भी आगे हमारे साथ पानीबाद खा रहे हैं और अभी तक खबरों में इधर देख रहे थे कि बाड़ भात और ये जो फुट बाल से जुड़ा हुआ है वर्ल्ड कप में हमारे जो लड़किया है जारकंड की वो भी खेल रही है वो खेल कर जाती है लेकिन उनको जिस कारण से जिस मजबूरी में खाना पड़ता ह है आप लाल यहां पर ऐसी कोई मजबूरी नहीं लेकिन यहां टेस्ट की बात हो रही है और हम टेस्ट के लिहाज से इसे खा रहे हैं और और बहुत अच्छा लग रहा है पानी बात चम्मत से और हमारे साथ देसी में तो शहरी कर दड़का तब हम लोग तब से कही रहते है टो असली मजा है पाली पीने वे हैं हमारे साथ आप व्हारी एक और सहयोगी है उनसे भी जानते कि आकरकार वो भी तूकि हम भी पहली बार खाये पानी बाद और यह पहली बार है पानी बाद दूसरी बार है पट सब्सद्धिक इश्ले वारा हम ठीक सखानी पार तबी तो हमारे ओफिस की तमाम कलिक हैं जो अमारे साथ साथ देनी आने की पानी और भात खाने के लिए कुम उनको तो बहुत अच्छा लगा तो आप भी ज़रूर बताई की पानी भात का टेस्ट आपको बता और चके खाएगा जरूर एक बार कि पानी के इस हमने बता है और खाने को बच्चे नहीं जान ने लेकिन वह जानते जरूर है जिनों ने भीया ज़सक देखा और उनको पानी का स्वाद पता है पानी चावाद पता है झाल झाल झाल